जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सभी और कैसी तैयारी चल रही है आप सभी की। सबसे पहले तो धड़कनें उनकी तेज होंगी जिनका पेपर 23 तारीख को सबसे पहले दिन ही है। बहुत सारे कमेंट मेरे पास ऐसे भी आ रहे हैं कि हमारा तो नसीब खराब है। देखो भैया, नसीब वसीब कुछ नहीं होता किसी भी तरीके से, आपका सब कुछ खराब हो जाएगा अगर आपने पढ़ाई नहीं की होगी तो, और आपने तैयारी नहीं की होगी तो, और आपने अगर प्रेशर में आकर के अपना पेपर खराब कर दिया तो, ठीक है। तो इन चीजों से कुछ इतना ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा अगर आपने ईमानदारी से मेहनत की है, चाहे आपका पेपर 23 में हो या सबसे लास्ट 31 में हो, इन चीजों से इतना कुछ ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। मैं मानता हूं जब सबसे पहले जो पेपर होता है तो एक मन में एक हेजिटेशन टाइप का या कुछ ऐसा बन जाता है और पता नहीं क्या हुआ, सबसे पहले हमारा ही पेपर है, ठीक है। तो ऐसा कुछ भी नहीं सोचना है। सबसे बड़ी जो बात करेंगे आज, बहुत सारे मेरे पास कमेंट आ रहे हैं, मतलब कई दिनों से लगातार आ रहे हैं कि Cutoff का डर लग रहा है। तो देखिए, Cutoff का डर किस लिए लग रहा है आपके, मतलब ऐसा भी होता है कि आप ऐसे कमेंट भी कर रहे हैं मेरे पास कि कुछ लोगों के हमने देखा है कि 230 आ रहे हैं, 235 आ रहे हैं, 225 आ रहे हैं, कोई कुछ बता रहा है, कोई कुछ बता रहा है। देखिए सच्चाई क्या है, एक बात मैं आपको बता दूं, अगर आप ना घर पर टेस्ट लगा रहे हो या किसी लाइब्रेरी में टेस्ट लगा रहे हो या किसी ग्रुप में आप टेस्ट लगा रहे हो, इन सब चीजों को एक साइड में रख लीजिए और एक जो पेपर, जो रियल पेपर होता है, जो एग्जाम हॉल में आप देते हैं ना, इसमें और उसमें बहुत जमीन आसमान का अंतर रहता है। उस टाइम पे वो प्रेशर रहता है ना, वो फील, वो प्रेशर है ना, वो वहीं पर हो पाता है, यहाँ से कुछ नहीं पता चलेगा। दूसरी बात, जो आप यहाँ देख रहे होंगे ना कि मेरे 235 आ रहे हैं, मेरे 240 आ रहे हैं, मैं तो ये कर दूंगा, मैं तो पेपर फाड़ दूंगा, इन सब की ना वहां जाकर के हवा निकल जाएगी। ये लोग कुछ नहीं करते, सिर्फ नेगेटिविटी फैलाते हैं, ठीक है। आप किसी भी तरीके से कोई चिंता मत करिए, जब ये पेपर देने जाएंगे ना, इनका पेपर हो जाने दो, उसके बाद भी कुछ लोग आपको ये बताएंगे कि मेरे पेपर इतने हुए, लेकिन जैसे आंसर की आएगी ना, इनका स्कोर ना ऐसे एकदम ठप हो जाएगा नीचे, ठीक है। तो उस पेपर में और घर लगाने वाले पेपर में जमीन आसमान का अंतर होता है। तो इन लोगों को देख करके या इनकी सुन करके आपको किसी भी तरीके से कैसे भी डिमोटिवेट नहीं होना है। मैं आपको डे वन से ये कहता आया हूं, आप ईमानदारी से मेहनत करिए। अगर आपने मन से अपना 100% दिया है, अगर आपने ईमानदारी से मेहनत की है, अच्छी तरीके से आपने अपना सिलेबस कंप्लीट किया है, सही तरीके से टाइम को मैनेज करते हुए आपने एक बेसिक रूप से सही तरीके से अपना टेस्ट सीरीज या कोई भी किसी बुक में किसी भी तरीके से कोई प्रैक्टिस की है, तो उसका जो आपका रिजल्ट है बेहतर ही होगा आप, अगर आपने बेहतर तरीके से जो तैयारी की है तो। तो इसलिए किसी भी तरीके से दिमाग पर कोई प्रेशर मत लीजिए कि कोई कितना बता रहा है, कोई कितना बता रहा है, ठीक है। 210 और 220 लाने में जो यहाँ बोल रहे हैं ना कि मेरे 240 आ रहे हैं, 235 आ रहे हैं, 230, वहां 210 लाने में और 200 लाने में भी इनके पसीने छूट जाएंगे, ठीक है। तो किसी भी तरीके से परेशान मत होइए। कहने को आपसे मैं भी कह सकता हूँ कि कुछ लोगों को 230 आ रहे हैं, 235 आ रहे हैं, लेकिन मेरा काम आपको डिमोटिवेट करना नहीं है, ठीक है। आप बेफिक्र रहिए बिल्कुल, किसी भी तरीके से कैसे भी अपने दिमाग पर ये प्रेशर मत लीजिए कि उन लोगों का इतना आ रहा है, उन लोगों का इतना आ रहा है, ठीक है। बहुत सारे टेस्ट सीरीज और बहुत सारे प्रैक्टिस सेट तो कुछ ऐसे इस तरीके के बेईमान स्टूडेंट होते हैं जो मतलब देख देख के लगाते हैं, एक तरीके से चोरी करते हैं, मतलब बुक देख ली और देख देख के वहां पर वो टेस्ट सीरीज लगा रहे हैं। तो इस तरीके से अभी किसी के भी बातों में नहीं आना कि किसका कितना आ रहा है। अगर आपने ईमानदारी से मेहनत की है तो आपका रिजल्ट भी आपकी ईमानदारी से आपको मिल जाएगा अच्छे तरीके से। और एक बात बता दूं आपको कि स्कोर करने की ना मैं आपको पहले भी बेसिक सी जानकारी दे चुका हूं पहले। जैसे आपके हिंदी की हम बात करें तो हिंदी में आप सभी को पता है जो सैंतीस अड़तीस प्रश्न आएंगे वो एक तरीके से ऐसे आते हैं, अगर उसमें चाहे अगर आपने पूरी तैयारी की हो तो उसमें पूरे से पूरे भी कर सकते हैं, लेकिन फिर भी आप भैया तीस इकतीस बत्तीस, तीस इकतीस बत्तीस इसके दायरे में रहना, ठीक है। रही बात जीके की, तो जीके में मैं आपको सच बताऊं तो जैसे कि आपने सत्रह सत्रह से बीस तक के दायरे में रहना। रही बात आपकी उसकी रीजनिंग की, तो रीजनिंग पैंतालीस से पचास तक के दायरे में रहना। अगर आपने इतना कर लिया, रहा बचा मैथ। मैथ में अगर आपने पंद्रह सोलह सत्रह, पंद्रह सोलह सत्रह इतना भी कर लिया ना, पंद्रह तक आपने कर लिया ना मैथ में, और एक दो नंबर ऊपर नीचे हो गया तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। किसी तरीके से डरने की आवश्यकता नहीं है। बहुत सारे भाई बहन ऐसे होते हैं जो मैथ से घबराते हैं। तो देखो ये एग्जाम तो आपको नजदीक आ गया, लेकिन मैथ के लिए आगे आपको किसी भी तरीके की कोई समस्या नहीं हो, किसी भी तरीके की कोई आपका परेशानी नहीं करनी पड़े मैथ में आपको, तो उसके लिए मैं आपको बेस्ट सॉल्यूशन बता देता हूँ। क्योंकि आप सभी को पता है अभी यूपी पुलिस की यूपी एसआई की वैकेंसी आने वाली है, यूपी पीएससी की वैकेंसी आएगी, एसएससी डीजीडी का एग्जाम होना आपका, रेलवे आरपीएफ का होना है, एनटीपीसी का होना है, लोको पायलट का होना है, एएलपी का होना है, ठीक है, इन सब के एग्जाम होने आपके। तो मैथ मतलब एक बहुत जरूरी चीज है, हर एग्जाम में आप सभी को पता आता ही है। तो उसके लिए ना एक बेस्ट सॉल्यूशन बता देता हूं आप सभी के लिए। ये बहुत अच्छी बुक है, आर एस अग्रवाल की है, एस चंद की। कोई ऐसा बंदा होगा नहीं जो इस बुक के बारे में नहीं जानता हो। अगर आपका कोई घर में भी कोई छोटा बड़ा कोई भाई बहन हो ना, कोई सीनियर हो, उससे पूछना, सबको इस बुक से पढ़ा होगा। बिल्कुल इसमें इस बुक की खास बात क्या है, इसमें ना चीजें बिल्कुल बेसिक से दी गई, जो बिल्कुल भी मैथ का कुछ भी नहीं जानता होगा वो भी इससे पढ़ लेगा। मैं भी बुक से मैथ पढ़ा था, ये बुक आज भी मेरे पास है, वो अलग बात है मेरे पास पुरानी वाली, इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से नई तरीके से नए पैटर्न के हिसाब से बुक निकाली है। और सभी पीवाई को जितने भी प्रश्न अब तक आए ना, वो सब कुछ इसमें आपको दिया हुआ है, ठीक है। ये कलरफुल भी है, पहले कोई भी टॉपिक हो अच्छे तरीके से इन्होंने समझाया, उसके बाद प्रैक्टिस के लिए प्रश्न दिए हैं। ऐसा कोई भी टॉपिक नहीं होगा, आप चाहे लो लेवल की हाई लेवल की किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सभी टॉपिक इसमें आपको मिल जाएंगे बहुत अच्छे तरीके से। यहाँ पर अगर आपको ये बुक चाहिए आप इसको ऑनलाइन भी ले सकते हैं, इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। ऑफलाइन भी किसी भी बुक स्टोर से आपको ये मिल जाएगी। नई बुक है, इसको ले लेना बहुत आपके लिए आगे मैथ के लिए सारी समस्याएं खत्म हो जाएंगी, ठीक है। रही बात उसकी Cutoff की, मैंने आपको बता दी, किसी भी तरीके से कोई चिंता वाली बात नहीं है, एकदम बिल्कुल माइंड को फ्री रखिए। और दूसरी बात, अगर किसी की सुनना है ना तो अपने अंदर की बात सुनिए। अगर आपको लग रहा है, आपने अंदर से फील कर लिया है कि मैंने अपना पूरा सौ प्रतिशत दिया है अपनी तैयारी को, मैंने अच्छे तरीके से इन दिनों को यूटिलाइज किया है, जो मुझे री एग्जाम के बीच में जो गैप मिला है समय का, ठीक है, तो इसमें मैंने अच्छे तरीके से तैयारी की है, मेहनत आपने अच्छे तरीके से की है, तो विश्वास माने आपके साथ कभी भी कुछ भी गलत नहीं होगा अगर आपने अच्छे तरीके से मेहनत की है तो। बाकी कोई क्या कह रहा है दो सौ तीस, दो सौ पैंतीस, ऐसा कुछ भी नहीं है और ना इतनी Cutoff जाने वाली है, क्योंकि हर चीज की ना एक लिमिट होती है, ठीक है।
तो ये सब वही लोग हैं जो देख देख के टेस्ट सीरीज लगाते हैं, कमेंट कर देते हैं कि भैया मेरे 230 आ रहे हैं, 235 आ रहे हैं। फिर एक कमेंट को देख करके 50 लोग मेरे पास और कमेंट करते हैं कि भैया हमारा क्या होगा, हमारे तो 210 आ रहे हैं, 220 आ रहे हैं। तो इस तरीके से, और जितनी भी लड़कियां हैं ना वो भी ध्यान कर लीजिए, अगर आपका 200 के आसपास जो आपका स्कोर आ रहा है, आप किसी की भी कैटेगरी से हो तो टेंशन मत लीजिए किसी भी तरीके से, ठीक है। तो मस्त रहिए और आपका जिनका भी 23 तारीख को पहला एग्जाम है, अच्छे तरीके से जाइए, एक दिन पहले सेंटर पर पहुंचना। आधार कार्ड में अगर आपको कोई समस्या है तो सेंटर पे 2 घंटे पहले पहुंच जाना, किसी भी सिटी में आपका जहां भी एग्जाम हो उस पर एक दिन पहले पहुंच जाइए। ये सारी जानकारी थी, और भी कोई अपडेट होगी मैं आपको टाइम से बता दूंगा। एक बार वीडियो को जरूर लाइक कर देना। अब मिलेंगे अगली नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, नमस्कार, राम राम।